गुड मॉर्निंग सेवेंथ क्लास बच्चों, हमारे द्वारा यहाँ पर पेज नंबर सेवेंटी वन से अपने लेसन को पढ़ा जा रहा है। पेज नंबर सेवेंटी वन पर क्षेत्र व साम्राज्य से आप लोग अपनी किताबें खोल लें। यहाँ पर हमने इससे पहले जो पढ़ा था, किले, मकबरे और बागों का निर्माण की वास्तुशिल्प कला का अध्ययन करा था, जिसमें हमने चार बाग कला का चार बाग जो मुख्य रूप से मुगल साम्राज्य के अंतर्गत बनाए गए थे, विभिन्न बागों का अध्ययन किया था और उनकी विशेषताओं का अध्ययन हमारे द्वारा किया गया था। आज हमारे द्वारा पेज नंबर सेवेंटी वन से क्षेत्र व साम्राज्य के अंतर्गत अध्ययन किया जा रहा है। आठवीं व अठारहवीं शताब्दियों के बीच में जब निर्माण संबंधी गतिविधियों में बढ़ोतरियाँ हुई थी तो विभिन्न क्षेत्रों के बीच में विचारों का भी पर्याप्त आदान प्रदान हुआ था। एक क्षेत्र की परंपराएँ दूसरे क्षेत्र के द्वारा अपनाई जाने लगी थी। उदाहरण के लिए हम देखें तो विजयनगर में राजाओं की गजशालाओं पर बीजापुर और गोलकुंडा जैसी आसपास की सल्तनतों की वास्तुकलात्मक शैली का बहुत अधिक प्रभाव पड़ा था। अध्याय छः को आप ध्यानपूर्वक देखेंगे तो आपको इसके बारे में डिटेल में पढ़ने को मिलेगा। यहाँ पर हम एक और उदाहरण लेते हैं। मथुरा के निकट स्थित वृंदावन में बने मंदिरों की वास्तुकलात्मक शैली जो थी, फतेहपुर सीकरी के मुगल महलों से बहुत अधिक मिलती जुलती थी। ये जो वृंदावन के मंदिर का निर्माण है नीचे एक चित्र बना हुआ है आपके, इस चित्र को सोलहवें नंबर का चित्र है ये इस चैप्टर के अंतर्गत। इसके बारे में दी गई जानकारी साइड में आपके है लिखी हुई, उसका हम अध्ययन कर रहे हैं। वृंदावन में गोविंद देव जी के मंदिर का अंदरूनी भाग है ये। 1590 में इस मंदिर का निर्माण किया गया था। इस मंदिर का निर्माण लाल बलुआ पत्थर से हुआ था। दो प्रतिच्छेदी मेहराबों पर हम ध्यान दें, हमें दो मेहराब दिखाई दे रहे हैं जो आपस में एक दूसरे को काटते हुए दिखाई दे रहे हैं। इन दो प्रतिच्छेदी मेहराबों पर ध्यान दें जिनसे इनकी ऊंची भीतरी छत का निर्माण किया गया था। वास्तुकला की यह शैली उत्तर पूर्वी ईरान खुरासान से आई थी और फतेहपुर सीकरी में इसका प्रयोग किया गया था। आगे बढ़ते हैं बेटा इसी चैप्टर के अंतर्गत। विशाल साम्राज्यों के निर्माण ने विभिन्न क्षेत्रों को उनके शासन के अधीन ला दिया था। इससे कलात्मक रूपों और वास्तुकलात्मक शैलियों के पर संसेचन में मदद मिलती है। मुगल शासक अपने भवनों के निर्माण में क्षेत्रीय वास्तुकलात्मक शैली को अपनाने में विशेष रूप से दक्ष थे। उदाहरण के लिए बंगाल में स्थानीय शासकों ने छप्पर की झोंपड़ी के समान गुंबद व दिखने वाली छत का निर्माण करवाया था। मुगलों को ये बंगला, बांग्ला जो गुंबद थी, ये जो छत का शेप था, जिसे वो बांग्ला गुंबद कहते थे, इतना अधिक पसंद आया था कि उन्होंने अपनी वास्तुकला में इसका प्रयोग किया। अन्य क्षेत्रों का प्रभाव भी स्पष्ट दिखाई देता है। अकबर की राजधानी फतेहपुर सीकरी की कई इमारतों पर गुजरात व मालवा की वास्तुकलात्मक शैलियों का प्रभाव भी दिखाई पड़ता है। यहाँ पर हम आगे बढ़ते हैं। पेज अपना चेंज कर लीजिए, पेज नंबर सेवेंटी टू से। अठारहवीं शताब्दी में मुगल शासकों की सत्ता के धूमिल हो जाने के बाद भी उनके आश्रय में विकसित वास्तुकलात्मक शैली निरंतर प्रयोग में रही थी और अन्य शासकों ने जब भी स्वयं के राज्य स्थापित करने के प्रयास किए थे तो इस शैली को अपनाया था। यहाँ पर बेटा साइड में एक चित्र बना हुआ है, फतेहपुर सीकरी के जोधा भाई का जो महल था उसकी छत के विस्तार को संभालने के लिए अलंकृत स्तंभ और तथा टेक किस तरह से लगी हुई है, छत का जो छत जो है वो किस तरह से पिलर जो खंभे हैं और उस पिलर के सारे जो टेक किनारियाँ बनाकर छत को आकार दिया गया है या छत बनाई गई है, वो हम इसमें आसानी से देख सकते हैं। ये जो बनाई गई बिल्डिंग है गुजरात क्षेत्र की वास्तुकलात्मक परंपराओं से प्रभावित होकर बनाई गई थी। अभी तक आपके द्वारा यहाँ पर अठारहवीं शताब्दी तक के टोटल वास्तुकला शिल्प के बारे में इस चैप्टर में पढ़ा गया है। अब हम विश्व से इसका कंपैरिजन करते हुए फ्रांस की एक चर्च की बिल्डिंग से या दूसरे शब्दों में उस समय विशेष में गौथिक शैली जो वहाँ पर प्रचलित थी उसके अंतर्गत अध्ययन कर रहे हैं। यहाँ एक आपके बॉक्स बना हुआ है जिसमें आसमान छूते चर्च के बारे में बताया गया है। बारहवीं शताब्दी से फ्रांस में आरंभिक भवनों की तुलना में अधिक ऊंचे और हल्के चर्चों के निर्माण के प्रयास शुरू हुए थे। वास्तुकला की यह शैली गौथिक नाम से जानी जाती है। इस शैली की विशेषताएं नुकीले ऊंचे मेहराब, रंगीन कांच का प्रयोग जिसमें प्राय बाइबल के लिए दृश्यों का चित्रण है तथा उड़ते हुए पुश्ते हैं। दूर से ही दिखने वाली ऊंची मीनारें और घंटी वाले बुर्ज बाद में चर्च से जुड़े थे। इस वास्तुकलात्मक शैली के सर्वोत्कृष्ट ज्ञात उदाहरणों में से पेरिस का नाइट्रेडम नाट्रेडम चर्च है। बारहवीं और तेरहवीं शताब्दी के कई दशकों में इसका निर्माण कार्य किया गया था। चित्र पर एक नज़र डालें और घंटी वाले बुर्जों को पहचानने की कोशिश करें। बेटा यहाँ पर हमारे द्वारा ये सारे क्वेश्चन आंसर्स एक साथ कल नेक्स्ट लेक्चर में सॉल्व किए जाएंगे। आज यहाँ ये चैप्टर हमारा फिनिश हो गया है। Thank you बेटा आज के लिए।